Hello friends, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपका एक चैप्टर है तार्किक निर्णय निर्माण Herbert Simon, इसके पार्ट टू को देखेंगे, ठीक है। पार्ट वन में हमने निर्णय निर्माण से संबंधित, डिसीजन मेकिंग से संबंधित कई सारी बातों को समझा था। आज के इस वीडियो में हम पार्ट टू में Herbert Simon के कॉन्टेक्स्ट में तार्किक निर्णय निर्माण को काफ़ी डिटेल में समझेंगे। दोस्तों प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, इससे डायरेक्टली क्वेश्चन भी आया था एग्जाम में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए अपने चैप्टर को शुरू करते हैं। Herbert Simon तथा तार्किक निर्णय निर्माण प्रक्रिया, जो decision making, rational decision making process है, हम अब हम इसे Herbert Simon के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ेंगे। Herbert Simon का जन्म सन 1916 में विस्कॉन्सिन यानी कि अमेरिका में हुआ था। 1978 में उन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जबकि वे अर्थशास्त्री नहीं हैं। उनका महत्वपूर्ण योगदान प्रबंध विज्ञान के क्षेत्र में है। वस्तुत निर्णय निर्माण की प्रक्रिया के विश्लेषण पर उनके विशिष्ट योगदान के लिए ही उन्हें, उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्होंने प्रबंध को निर्णय निर्माण के समकक्ष माना है। उनके लिए प्रबंध की समस्त कार्यवाही निर्णय निर्माण है। देखिए दोस्तों, Herbert Simon कोई अर्थशास्त्री या इकोनॉमिस्ट नहीं थे, बट फिर भी उन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में एक, इकोनॉमी के क्षेत्र में एक नोबेल पुरस्कार दिया गया। अब ऐसा इसलिए है क्योंकि Herbert Simon भले ही वो अर्थशास्त्री नहीं थे, लेकिन उन्होंने प्रबंध के क्षेत्र में काफ़ी योगदान दिया था और जो प्रबंध है, मैनेजमेंट है, वो अर्थशास्त्र का एक विषय है, एक सब, एक चैप्टर के रूप में आप समझ सकते हो कि अर्थशास्त्र में प्रबंध की एक इम्पोर्टेंस होती है। और Herbert Simon ने प्रबंध के क्षेत्र में निर्णय निर्माण की प्रक्रिया पर बल देते हुए जो योगदान दिया था प्रबंध के क्षेत्र में, उसी को देखते हुए उन्हें एक नोबेल पुरस्कार मिला था। ठीक है, अब देखो दोस्तों क्या किया Herbert Simon ने। Herbert Simon ने ना कहा कि देखो जो मैनेजमेंट है ना, उसमें निर्णय निर्माण बहुत ज़रूरी है। मतलब ये कि निर्णय निर्माण, डिसीजन मेकिंग इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है कि डिसीजन मेकिंग और मैनेजमेंट में कोई अंतर नहीं है। Herbert Simon ने ये कहा। Herbert Simon ने कहा कि डिसीजन मेकिंग बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। Herbert Simon की रचना, उन्होंने एक बुक लिखी थी एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर।
निर्णय निर्माण प्रक्रिया के अध्ययन की दृष्टि से उल्लेखनीय ग्रंथ माना जाता है। उसने निर्णय निर्माण प्रक्रिया में मूल्य वरीयताओं के संदर्भ में मानव व्यवहार का विश्लेषण किया। यही वह केंद्रीय संबद्धता है जो संगठन और उसके कार्यों को समझने के लिए महत्वपूर्ण है। अब देखिए दोस्तों, Herbert Simon ने एक बुक लिखी थी। यहाँ पे वर्ड्स थोड़े हार्ड हैं बट कोई नहीं, आप बस समझिए। Herbert Simon ने एक बुक लिखी थी एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर। इसके अंतर्गत उन्होंने मानव व्यवहार से संबंधित कई सारी चीज़ें लिखी थी। निर्णय निर्माण की प्रक्रिया कैसी होनी चाहिए, क्या प्रोसेस होना चाहिए, उसके बारे में कई सारी बातें लिखी थी और ये बुक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। जब भी निर्णय निर्माण डिसीजन मेकिंग की बात आती है तो इस बुक को पढ़ने की कोशिश की जाती है, इसे ज़रूर पढ़ा जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंस दी जाती है इनकी किताब को। इन्हीं अपनी कृतियों के माध्यम से ही साइमन ने, Herbert Simon ने ये दिखाया सभी को कि निर्णय निर्माण के बिना जो प्रबंध है वो अधूरा है। प्रबंध या मैनेजमेंट की कल्पना आप बिना डिसीजन मेकिंग के नहीं कर सकते, ऐसा ध्यान दिलाया Herbert Simon ने, सभी का ध्यान अपनी ओर खींचा। साइमन के अनुसार निर्णय लेने की आवश्यकता उस समय उत्पन्न होती है जब व्यक्ति के पास किसी कार्य को करने के लिए बहुत से विकल्प होते हैं, परंतु व्यक्ति को छंटनी की प्रक्रिया के माध्यम से केवल एक ही विकल्प चुनना होता है। अब Herbert Simon ने क्या कहा है? Herbert Simon ने कहा है कि देखो, निर्णय लेने की आवश्यकता तब होती है, कोई भी डिसीजन तब लिया जाता है जब एक से ज़्यादा ऑप्शन होते हैं, एक से ज़्यादा सॉल्यूशन किसी भी चीज़ के होते हैं, ठीक है। और फिर एक प्रक्रिया के तहत किसी एक या एक पूरी निर्णय निर्माण की प्रक्रिया के तहत एक ऑप्शन को चूज़ किया जाता है, एक विकल्प को चूज़ किया जाता है। Herbert Simon का मत है कि निर्णय का अर्थ विभिन्न विकल्पों में से चुनाव करना है। जब कोई समस्या सामने होती है तो उसके विभिन्न विकल्प होते हैं। निर्णयकर्ता को अधिकतम लाभ या वांछित लक्ष्य की प्राप्ति के लिए उनमें से चयन करना पड़ता है। अब Herbert Simon ने आपसे थोड़ी मीनिंग बताई है। उन्होंने कहा है कि जो निर्णय निर्माण का जो अर्थ है वो यही है कि निर्णय निर्माण में या निर्णय में कई सारे विकल्प उपलब्ध होते हैं और आपको एक चीज़ चुननी पड़ती है, ठीक है। कोई समस्या है जिसको सॉल्व करने के लिए कई सारे सॉल्यूशन होते हैं जिसमें से एक सॉल्यूशन चुनना पड़ता है और जो निर्णय करता है, जो डिसीजन ले रहा है, वो उस सॉल्यूशन को या उस ऑप्शन को चूज़ करता है जो कि उसके लिए काफ़ी अच्छा हो, उसको काफ़ी लाभ पहुंचाए। मानव की बुद्धिमत्ता इसमें है कि वह ऐसे विकल्प का चुनाव करे जिससे अधिकतम सकारात्मक तथा न्यूनतम नकारात्मक परिणाम निकले। यही बात कही उन्होंने कि ऐसा चूज़ करना चाहिए मानव को। मानव की बुद्धिमत्ता ये है, मानव का दिमाग ये है कि वो ऐसा ऑप्शन चूज़ करे जो उसे ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव परिणाम, अच्छे रिजल्ट दे और कम से कम उसे नेगेटिव रिजल्ट देखने को मिले, ऐसा उसे डिसीज़न लेना चाहिए। इस दृष्टि से साइमन ने निर्णय की प्रक्रिया को निम्नांकित तीन चरणों में बांटा है। देखो दोस्तों, अब साइमन ने इतना सब कुछ कहा ना निर्णय के बारे में कि एक व्यक्ति को ऐसे ऐसे डिसीज़न लेना चाहिए, ऐसा डिसीज़न लेना चाहिए कि वो ज़्यादा अच्छा फ़ायदा हो, ऐसा विकल्प चूज़ करना चाहिए जिससे व्यक्ति को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, कम से कम नुकसान हो, या जो संस्था है उसको ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। तो इसी दृष्टि से उन्होंने जो निर्णय निर्माण की जो प्रक्रिया है उसको तीन चरणों में बांट दिया है। ठीक है, हमने निर्णय निर्माण की प्रक्रिया को एक बार थोड़ा पहले पढ़ा था ना कि उद्देश्य डिसाइड किए जाते हैं, समस्या की व्याख्या की जाती है और भी बहुत सारी चीज़ें की जाती है, फिर विकल्प को ढूंढा जाता है। तो हमने ये पहले हल्का हल्का फर्स्ट पार्ट में हमने एक बार देख लिया है, बट यहाँ पर हम स्पेशली साइमन, Herbert Simon को देख रहे हैं। तो Herbert Simon, Herbert Simon ने तीन चरणों में निर्णय निर्माण की प्रक्रिया को बांटा है, इसे देख लेते हैं। अब पहला जो चरण है वो है अन्वेषण क्रिया, इंटेलिजेंस एक्टिविटी। निर्णय निर्माण के इस प्रारंभिक चरण में यह पता किया जाता है कि कब और कहाँ निर्णय की आवश्यकता होती है। साथ ही इसमें निर्णय की उपयुक्त दशाओं के लिए बाह्य एवं आंतरिक वातावरण की खोज की जाती है। इसमें संगठन की आंतरिक नीतियों, प्रबंधकीय व्यवहार एवं चिंतन, संगठनात्मक लक्ष्यों, मूल्यों व दर्शन के साथ साथ बाह्य सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक मूल्यों, सामाजिक प्रारूपों, अभिवृत्तियों आदि का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। अब इसे समझो, सिंपल है, ज़्यादा डिटेल में मत जाओ, कंफ्यूज हो जाओगे। अन्वेषण क्रिया, इंटेलिजेंस एक्टिविटी, ये ऐसा चरण है जिसमें पता लगाया जाता है कि कहाँ पर निर्णय की आवश्यकता है। जैसे हमने कोई नीतियाँ बनाई या कुछ काम कर रहे हैं हम, तो इसमें बस ये पता लगाया जाता है कि हमें कौन-कौन से निर्णय लेने हैं, मतलब किस-किस जगह पर हमें निर्णय लेने हैं और कब लेना है हमें कोई डिसीज़न, ठीक है। बट इसी में थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा गहराई से निर्णय लिया जाता है। गहराई से निर्णय लेने के लिए, डिसीज़न लेने के लिए यहाँ पर जो नीतियाँ वगैरह होती हैं उनको अच्छे से ध्यान में रखा जाता है, अच्छे से उसका अध्ययन किया जाता है, वातावरण, माहौल देखा जाता है कि हम मान लो पब्लिक में कोई नीति लागू कर रहे हैं तो पब्लिक में सामाजिक माहौल कैसा है और जो हमारा सिस्टम है वो कैसा है, क्या वो लागू करा पाएगा नीतियों को या नहीं, ये सारी चीज़ें इसमें देखी जाती हैं। ठीक है, सामाजिक वगैरह चीज़ें देखी जाती हैं, आर्थिक पॉलिटिक्स कैसी है इस समय की, ये सारी चीज़ें देख ली जाती हैं, उसके बाद ही कोई नीति बनाई जाती है। ठीक है, अन्वेषण क्रिया पूरा पता लगाया जाता है कि हमें कहाँ क्या डिसीज़न लेना है, किस तरह से लेना है और क्या क्या नीतियाँ बनी हुई हैं, क्या सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक माहौल कैसा है और हमारा सिस्टम कैसा है, ये सारी चीज़ें देख ली जाती हैं।
इसके अलावा जो दूसरा चरण आता है, दूसरा जो स्टेप आता है निर्णय निर्माण का, वो है डिजाइन क्रिया, डिजाइन एक्टिविटी। इस चरण में विभिन्न संभावित क्रियाविधियों का विकास एवं विश्लेषण किया जाता है। कार्य के अलग-अलग विभिन्न विकल्पों की खोज की जाती है। देखो दूसरा सिंपल है, कम शब्दों में कहा जाए तो डिजाइन क्रिया के अंतर्गत अलग-अलग जो विकल्प होते हैं उनकी खोज की जाती है। जैसे कि मान लो अब एक समस्या आ गई कि कोरोना वायरस से कैसे लोगों को बचाया जाए, तो अब इसके लिए कई सारे विकल्प बनाए जाएंगे कि दो गज की दूरी होनी चाहिए, नहीं चार गज की दूरी होनी चाहिए, या फिर लोगों को घर पे ही काम, वर्क फ्रॉम होम वाला मतलब सुझाव दिया जाए, या दूसरी चीज़ें कही जाए। अलग-अलग कई तरह के मतलब सुझाव आएंगे सामने, विकल्प आएंगे सामने, ठीक है। उसमें अब यहाँ पर क्या किया जाता है, कई सारे विकल्पों की खोज की जाती है, ठीक है। जैसे अभी यही वाला जो एग्जांपल था कोरोना वायरस का, इसी में अब और चीज़ें ऐड कर लो, जैसे कि लॉकडाउन लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, क्या लोगों को मास्क लगाकर आने जाने दिया जाना चाहिए, साथ में लोगों को, लोगों के लिए कुछ नियम बना दे, बनाकर हम लॉकडाउन को अभी नहीं लगाएं, मतलब हम कुछ रूल्स बना देते हैं जिससे कि लोग अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकें और लोग अपना काम धाम भी कर सकें। तो कई सारे विकल्प मतलब खोज की जाती है कई सारे विकल्पों की। अब आता है तीसरा चरण, चयन प्रक्रिया, चॉइस एक्टिविटी। निर्णय निर्माण, निर्णय, निर्णय निर्माण प्रक्रिया के तीसरे अंतिम चरण में समस्त उपलब्ध क्रियाविधियों में से श्रेष्ठ क्रियाविधि का चयन किया जाता है। यह चयन विभिन्न विकल्पों को पारस्परिक तुलना एवं विश्लेषण के आधार पर किया जाता है। सिंपल है। अब हमने क्या किया था, दूसरे चरण में कई सारे विकल्पों को खोजा था, सिर्फ खोजा था हमने। हमारे पास मान लो हमने चार विकल्प, हमने चार सॉल्यूशन या चार ऑप्शन हमने खोज लिए, और थर्ड वाला जो चरण है उसमें हम क्या करते हैं, जि-, जितने हमारे पास ऑप्शन हैं उसमें से हम सबसे अच्छा ऑप्शन चूज़ कर लेते हैं। जैसे कि एक अच्छा ऑप्शन हमारे लिए ये हो सकता है, थोड़ा सा हाइपोथेटिकल है कि लॉकडाउन ना लगाया जाए और मास्क लगा दिए जाएं, लोग मतलब लोग मास्क का यूज़ करें, दो गज की दूरी बनाए रखें, दो गज या जितने भी गज की दूरी थी, ठीक है, और डिस मतलब डिस्टेंस में मेंटेन करें, कुछ जो नियम हैं अपने आप को सैनिटाइज रखें, तो ये नियम लोग फॉलो करें और इससे लॉकडाउन ना लगाया जाए, तो ये एक अच्छा सॉल्यूशन हो सकता है। हालांकि वो परिस्थितियों के हिसाब से लिया जाता है, कोई भी ऑप्शन या सॉल्यूशन परिस्थितियों के हिसाब से चूज़ किया जाता है जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्रोवाइड करे, ठीक है। तो यहाँ तक हमने क्या पढ़ा, Herbert Simon ने जो निर्णय निर्माण की जो प्रक्रिया बताई थी वो तीन चरण में बताई थी। एक था अन्वेषण क्रिया, जैसे सिंपल में आप कहोगे कि इसमें पता लगाया जाता है कि हमें कहाँ पर और किस चीज़ में हमें डिसीज़न लेना है, ये चीज़ खोजी जाती है। और जो दूसरा चरण था डिजाइन क्रिया, इसमें विकल्प खोजे जाते हैं। और जो तीसरा चयन था, चरण था जिसमें चयन क्रिया आता है, उसमें हम चूज़ करते हैं जो सबसे अच्छा विकल्प या ऑप्शन या सॉल्यूशन होता है।
साइमन के अनुसार निर्णय निर्माण तार्किक विवेकशीलता चयन पर आधारित होना चाहिए। उन्होंने तार्किकता की परिभाषा देते हुए कहा है कि यह मूल्यों की किसी प्रणाली के संदर्भ में वरीयता प्राप्त व्यवहार विकल्पों का ऐसा संबंध है जिसके द्वारा व्यवहार के परिणामों का मूल्यांकन किया जा सके। देखो दोस्तों, अब साइमन कहते हैं ना कि जो निर्णय निर्माण होना चाहिए वो तार्किकता पर आधारित होना चाहिए। यही तो हम पढ़ना, हमारा मेन टॉपिक था कि तार्किकता पर आधारित इनका निर्णय निर्माण। तो इन्होंने कहा जो निर्णय निर्माण यानी कि जो डिसीजन मेकिंग होती है वो ना तार्किकता पर होनी चाहिए। तार्किकता मतलब होता है विवेकशीलता। अब इसको भी और समझो, समझो। तार्किकता को नॉर्मली कहा जाता है रैशनल। इसे थोड़ा सा आप समझो, एक जो बच्चा होता है वो रैशनल बातें नहीं कर पाएगा, वो तर्क वितर्क वाली चीज़ें नहीं कर पाएगा। मतलब तार्किकता का मतलब दिमाग से है, बुद्धि से है। एक जब आप बिल्कुल एक लॉजिकल बातें करते हो, जब आप एक सही बात करते हो जिसमें तर्क होता है, वितर्क होता है, जिसमें आप कुछ प्रमाण देते हो, सोच समझ कर जब कोई आप कार्य करते हो तो उसे हम तार्किकता कहते हैं। तो यहाँ कहा जा रहा है कि जो निर्णय निर्माण किया जाता है वो तार्किकता पर आधारित होना चाहिए, रैशनल होना चाहिए। ठीक है, तो रैशनल का मतलब समझ में आ गया, जो डिसीजन मेकिंग है वो बुद्धि से की जानी चाहिए। ऐसा नहीं कि बिना सोचे समझे हल्के हल्के में ही डिसीजन ले लिया, सोच समझ कर लिया जाना चाहिए डिसीजन। ठीक है, तार्किकता के आधार पर। कौन कह रहा है? साइमन कह रहे हैं। कोई भी निर्णय तभी औचित्यपूर्ण या तार्किक यानी कि रैशनल माना जाता है जब इसके लक्ष्यों की पूर्ति के लिए उपयुक्त साधनों का चयन किया जाता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर कहा जा रहा है कि कोई भी डिसीजन या निर्णय तभी तार्किक आधार पर माना जाएगा, तभी रैशनल माना जाएगा, औचित्यपूर्ण माना जाएगा जब आप एक उपयुक्त उस निर्णय को पूरा करने के लिए एक उपयुक्त साधन को चूज करोगे। मतलब कि देख लो, सरकार ने एक डिसीजन लिया कि हमें जो मतलब जो बालिका शिक्षा है, जो स्त्री शिक्षा है, महिला शिक्षा है, इसको बढ़ाना है, लोगों को जागरूक बनाना है कि वो अपनी बेटियों को, बालिकाओं को पढ़ाएं। ठीक है, हाँ, अब सरकार ने ये डिसीजन ले लिया। अब एक सरकार, अब सरकार ने उपयुक्त साधन नहीं अपनाए। अब सरकार ने डिसीजन ले लिया, सरकार ने कहा भी कि हम जागरूकता फैलाएंगे। अब जो साधन है, किस माध्यम से लोगों को जागरूक बनाया जाए वो सही नहीं है। नॉर जैसे कि अगर हम सही सही साधन देखें तो टीवी, टेलीविज़न है, सोशल मीडिया है, जो बस वगैरह होती है, ऑटो वगैरह होती है, उसके पीछे पोस्टर्स लगाए जाते हैं आज के हम देखते हैं ना, और कई तरह से प्रचार किया जाता है या जा सकता है। कई सारे तरह के मतलब लाउड स्पीकर के माध्यम से भी स्त्री शिक्षा के बारे में लोगों को जागरूक किया जा सकता है, बालिका शिक्षा के बारे में लोगों को जागरूक किया जा सकता है। तो ये उपयुक्त साधन हैं जो कि आज के टाइम में बिल्कुल सही हैं। तो अगर कोई भी व्यक्ति निर्णय लेता है कि हम स्त्री शिक्षा या बालिका शिक्षा को के प्रति लोगों को जागरूक करना चाहते हैं, और अगर वो एक उपयुक्त साधन अपनाता है, प्रचार करने का, जागरूक बनाने का लोगों को एक सही साधन अपनाता है, तभी हम उसको तार्किक डिसीजन कहेंगे। तभी हम कहेंगे कि ये जो निर्णय है ना वो तार्किक है, तार्किक निर्णय है, ये रैशनल डिसीजन है। और जब कोई भी व्यक्ति निर्णय ले ले और उसको पूरा करने के लिए सही साधन ना अपनाए तो उसको हम तार्किक नहीं कह सकते। साइमन लिखते हैं कि किसी भी प्रशासनिक निर्णय का सही होना एक सापेक्षिक बात है। यह तभी सही होता है जब यह अपने निर्धारित लक्ष्यों की पूर्ति के लिए उपयुक्त साधनों का चुनाव करता है। यही बात मैंने अभी आपको समझाई। साइमन पूर्ण तार्किकता की अवधारणा को नकारते हैं क्योंकि यह अतार्किक मान्यताओं पर आधारित है। पूर्ण तार्किकता यानी कि टोटल रैशनैलिटी इस विश्वास पर आधारित है कि निर्णयकर्ता सर्वदर्शी है और उसे सभी प्राप्त विकल्पों तथा उनके परिणामों का ज्ञान है। दूसरे, यह भी मान्यता है कि निर्णयकर्ता के पास असीमित कंप्यूटरीय योग्यता है। अंत में उसका विश्वास है कि निर्णयकर्ता में सभी संभावित परिणामों को एक व्यवस्था में रखने की क्षमता है। साइमन का कहना है कि ये सभी मान्यताएँ मौलिक रूप से गलत हैं। कौशलों, आदतों, मूल्यों तथा लक्ष्यों की अवधारणा तथा अपने कार्य के संगत ज्ञान की सीमा के रूप में निर्णयकर्ता की अनेक सीमाएँ हैं। दोस्तों, Herbert Simon पूर्ण तार्किकता की अवधारणा को नकारते हैं। देखो, पूर्ण तार्किकता का मतलब है कि ऐसा कोई डिसीजन लिया जाए जो कि पूरी तरह सही हो, ठीक है। पूर्ण तार्किकता का मतलब है कि पूरी तरह औचित्यपूर्ण हो, कि पूरी तरह दिमाग से लगाया गया हो, बिल्कुल सही डिसीजन हो। तो Herbert Simon इस चीज़ को नकारते हैं। वो कहते हैं कि पूर्ण तार्किकता का जो विचार है ना, वो सही नहीं है, वो अतार्किक है, बल्कि वो सही विचार नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर पूर्ण तार्किकता का मतलब हुआ कि कोई व्यक्ति है जो सबसे अच्छा डिसीजन ले रहा है, उस व्यक्ति को पता है कि जितने भी मेरे पास विकल्प हैं उसका क्या रिजल्ट निकलेगा, अगर मैं ये वाला लूँगा विकल्प तो इसका ये रिजल्ट निकलेगा। तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि हर एक व्यक्ति को पता हो कि सभी विकल्प का पूरी तरह क्या रिजल्ट निकलेगा। मतलब कोई कंप्यूटर कंप्यूटरीय ज्ञान तो इतना ज़्यादा तो हो नहीं सकता व्यक्ति के पास कि उसे हर चीज़ पता हो, हर विकल्प में सही गलत पूरी तरह पता हो, ये तो नहीं हो सकता ना। तो Herbert Simon यही कहते हैं कि व्यक्ति की कुछ सीमाएँ होती हैं, इसलिए पूर्ण तार्किकता पर आधारित निर्णय नहीं हो सकता। इसलिए साइमन का कहना है कि संगठन को पूर्ण तार्किकता, टोटल रैशनलिटी की अवधारणा के साथ नहीं चलना चाहिए, बल्कि उसे सीमित तार्किकता के आधार पर कार्य करना चाहिए। साइमन के अनुसार व्यक्ति केवल मर्यादित विवेकशीलता के आधार पर ही कार्य करता है। Herbert Simon यही कह रहे हैं कि थोड़ी सी लिमिटेशन होती है। आप, हाँ, इंसान में बुद्धि होती है, बहुत दिमाग होता है, इंसान सब चीज़ों को अच्छे से कोशिश करता है कि वो सही डिसीजन ले, बट फिर भी थोड़ी सी बाउंडेशन, सीमाएँ, लिमिटेशन होती हैं और उसी के अनुसार व्यक्ति को अपना एक सही डिसीजन बनाने की कोशिश करनी चाहिए। यही Herbert Simon कह रहे हैं, ठीक है। टोटल रैशनलिटी नहीं हो सकती।
साइमन प्रशासनिक व्यवहार में पूर्ण विवेकशीलता के विचार को नकारता है। उसके अनुसार मानवीय व्यवहार ना तो पूर्ण विवेकशील यानी कि पूरी तरह तार्किक होता है और ना ही पूर्ण गैर विवेकशील या अतार्किक होता है, वरन यह मर्यादित विवेकशील होता है। वही कहा इन्होंने फिर से, जो Herbert Simon है वो यही कह रहे हैं कि जो भी डिसीज़न लिया जाता है व्यक्ति के अनुसार, आप उसे ये तो नहीं, ये नहीं कह सकते कि ये डिसीज़न पूरी तरह तार्किकता पर आधारित है, मतलब पूरी तरह सही है, उसने व्यक्ति ने पूरी तरह दिमाग लगाकर इसको अच्छे से निर्णय लिया है, व्यक्ति ने सारी चीज़ें देख ली हैं कि क्या परिणाम निकलेंगे, क्या रिजल्ट आएगा डिसीज़न लेने से, क्या नकारात्मक क्या अच्छे परिणाम निकलेंगे, सब कुछ देख लिया उसके बाद डिसीज़न लिया है, ऐसा नहीं कह सकते। और ये भी नहीं कह सकते कि व्यक्ति ने बिना कुछ मतलब व्यक्ति ने जो डिसीज़न लिया है वो पूरी तरह गलत है, वो अतार्किक है, वो बीच का होता है, ना तो पूरी तरह अच्छा ना पूरी तरह गलत। साइमन की यह भी मान्यता है कि सभी विकल्पों और उनके परिणाम को जानने में लोगों की योग्यता सीमित है और यह सीमा बंधन पूर्णतः तर्कसंगत निर्णय को असंभव कर देता है, क्योंकि लोगों को भावी घटनाओं के संबंध में पूरी जानकारी नहीं हो सकती। इससे वे अपने सीमित ज्ञान के सहारे कम परिपूर्ण निर्णय कर लेते हैं। सीमित जानकारी के कारण लोग ऐसे विकल्प को चुन लेते हैं जो बिल्कुल परिपूर्ण न होकर साधारणतः ठीक होते हैं। केवल निर्णयों को साइमन ने संतोष, ऐसे निर्णयों को साइमन ने संतोषजनक निर्णय कहा है। साइमन लिखते हैं कि प्रबंधक सदैव अनुकूलतम समाधानों ऑप्टिमम सॉल्यूशन की खोज कर सकते हैं, किंतु पर्याप्त रूप से ठीक गुड इनफ समाधानों से ही संतुष्ट हो जाते हैं। विभिन्न प्रकार की सीमाओं के कारण प्रबंधकों को व्यवहार उच्चतम न होकर केवल संतोषप्रद ही हो जाता है। देखो दोस्तों, यहाँ पर Herbert Simon कह रहे हैं कि उनकी ये मान्यता है कि क्योंकि जो व्यक्ति होता है उसके अंदर मतलब कुछ सीमाएँ होती हैं, जैसे कि कुछ लिमिटेशन है। एक लिमिटेशन योग्यता की है कि व्यक्ति को जो आने वाली जो घटनाएँ हैं, व्यक्ति उसका मतलब पूरी सही जानकारी व्यक्ति के पास नहीं होती। व्यक्ति के पास ये सही डिसीज़न, व्यक्ति देखो दोस्तों कभी भी कोई डिसीज़न लेता है तो वो एक अंदाज़ा लगा पाता है, ये वो हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकता कि यही होगा। आपने कोई डिसीज़न लिया तो आप कहते हैं ना कि हाँ मोस्ट प्रोबेबली या ज़्यादातर चांस है कि ये जो मैं डिसीज़न ले रहा हूँ एक साल बाद इसका यही रिज़ल्ट निकलेगा। जैसे कि आज मान लो मैं आईएएस बनने का डिसीज़न ले रहा हूँ तो एक साल बाद पक्का अगर मैं लगातार पढ़ाई करता हूँ तो मैं बन जाऊँगा, ठीक है। तो ये मैं एक डिसीज़न ले रहा हूँ, मैं अपने माइंड में सोच के चल रहा हूँ कि ये मेरा एक भावी क्या है, एक भावी घटना हो सकती है, बट कंफर्म नहीं है ना, लिख कर तो नहीं दिया जा सकता कि यही होगा। तो व्यक्ति के अंदर कुछ लिमिटेशन होती हैं, वो जो आने वाली जो घटनाएँ हैं उसका पूरी तरह उसके पास जानकारी नहीं होती। इसलिए क्या होता है कि व्यक्ति थोड़ा सा मतलब ना तो पूरी तरह सही ना ही पूरी तरह गलत, जो बीच का हिस्सा होता है वैसा निर्णय लेता है, जिसे Herbert Simon ने संतोषजनक निर्णय कहा है। ठीक है, ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा ना ही बहुत ज़्यादा बेकार। और Herbert Simon ने कहा है इसी के चलते जो जो प्रबंधक वगैरह होते हैं, जो मैनेजर वगैरह होते हैं, वो अगर चाहें तो वो बहुत अच्छे सॉल्यूशन की खोज कर सकते हैं, बट लेकिन वो हमेशा क्या सोचते हैं कि जो ठीक ठाक जो मतलब निर्णय है वो वही लेकर संतुष्ट हो जाते हैं कि हाँ ये गुड इनफ है, ठीक है, बहुत अच्छा हमारे लिए इतना, ये ठीक है, तो वहीं तक खुश हो जाते हैं। तो कई सारी लिमिटेशन होती है व्यक्तियों की, प्रबंधकों की, जिस कारण से वो ना बहुत ज़्यादा अच्छा व्यवहार ना करके संतोषप्रद कि सेटिस्फाई, इतने में हम सेटिस्फाई हैं, इतने में जो हमारी कंपनी होगी वो सेटिस्फाई होगी, इतना ही काम कर पाते हैं या ऐसे डिसीजन ले पाते हैं जिससे कि सेटिस्फेक्शन मिल सके। साइमन का कहना है कि निर्णय निर्माण के तथ्यात्मक पक्ष में प्रबंधक, देखो दोस्तों कुछ कठिन शब्द आ रहे हैं, तथ्यात्मक, अब क्या है ये, आप क्यों अब इस ऐसे शब्दों को के पीछे आप मत पड़ो, ठीक है। थोड़ा बहुत जिस व्यक्ति को समझ में आ रहा है, बच्चे को बहुत अच्छी बात है। अगर कोई बच्चा कंफ्यूज हो रहा है हार्ड वर्ड को देखकर तो वो बस मेरे समझाने पर फोकस करे, ठीक है। इन नोट्स को भी एक बार आपको पढ़ना है माइंड में, जब देखो पढ़ लोगे तो कुछ ना कुछ तो जाएगा ही माइंड में, ठीक है। और डिफ़िकल्ट चीज़ें हैं भाई, अब इतने बड़े कॉलेज लेवल के स्टूडेंट हो, ये सब तो आना तय है, ये कीवर्ड्स होते हैं किसी भी सब्जेक्ट के, बट कोई नहीं, मैं यही कहूँगा जो हार्ड वर्ड ज़्यादा लग रहे हैं उसको आप स्किप कर सकते हो। जितना आपको समझ में आ रहा है, जितनी चीज़ें आप देख पा रहे हो, समझ पा रहे हो, उनको ऑब्जर्व करते रहो, एक बार नहीं दो बार तीन बार करते रहो, ताकि वो अच्छे से आपके माइंड में बैठ जाए। तो साइमन का यही कहना था कि निर्णय निर्माण की जो प्रक्रिया है उसमें तथ्यात्मक पक्ष में प्रबंधक का निर्दे-, निर्देशन कार्य कार्यक्षमता की कसौटी द्वारा होना चाहिए। इस कसौटी का आधार है सीमित साधनों में उच्चतम परिणाम प्राप्त करना। दो समान लागत विकल्पों में इसके अंतर्गत उसे चुना जाए जो संगठन लक्ष्यों की अधिकतम पूर्ति करने में सहायक हो, तथा ऐसे दो विकल्पों जिनका उपलब्धि स्तर समान हो में से वह विकल्प चुना जाए जिसकी लागत अपेक्षाकृत कम हो। अब यहाँ पर कुछ सलाह सी दे रहा है साइमन। क्या दे रहा है यहाँ पर साइमन सलाह? वो ये दे रहा है कि जो प्रबंधक वगैरह होते हैं, जो जो डिसीज़न लेते हैं, कोई भी व्यक्ति हो सकता है जो डिसीज़न लेता है, उसको यहाँ पे ध्यान देना चाहिए कि उसको हमेशा एक चीज़ माइंड में रखना चाहिए कि कम से कम संसाधनों से अच्छे से अच्छे परिणाम निकल कर आ सकें, ठीक है। हम कम से कम इन्वेस्टमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ हो, ऐसा डिसीज़न लेना चाहिए। मान लो दो विकल्प हैं, दोनों विकल्प एक जैसे हैं, एक समान हैं, लेकिन दोनों में से एक विकल्प, एक ऑप्शन ऐसा है जिसमें हमारी लागत कम लग रही है लेकिन लाभ अधिक होगा। दोनों विकल्प हैं एक जैसे, तो हमें वो वाला विकल्प चुनना चाहिए जिसमें लाभ अधिक होगा, ठीक है।
इसी तरह दो ऑप्शन ऐसे हैं हमारे पास जिसमें दो ऑप्शन, दोनों ऑप्शन बिल्कुल समान हैं, ठीक है, दोनों से ही एक जैसे ही लक्ष्य प्राप्त होंगे। फिर हमें कौन सा ऑप्शन चूज कर, चूज़ करना चाहिए? हमें वो ऑप्शन चूज़ करना चाहिए जिसमें लागत कम लगे, क्योंकि दोनों में ही लक्ष्य तो दोनों में ही उतना ही प्राप्त हो रहा है हमें, ठीक है, फ़ायदा दोनों में ही उतना होगा, बट हमें वो चूज़ करना चाहिए जिसमें हमें फ़ायदा ज़्यादा हो। हमें नहीं, जो प्रबंधक हैं, जो मैनेजर हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं, प्रशासक हैं, उन्हें। साइमन संयोजित यानी कि प्रोग्राम तथा असंयोजित निर्णयों में स्पष्ट अंतर करते हैं। देखो, संयोजित लिख दिया, असंयोजित लिख दिया, ये वही निर्णय है, कार्यात्मक और अकार्यात्मक, जिसे आपने पहले की जो वीडियोस हैं उसमें पढ़ाया था मैंने आपको, ठीक है, कार्यात्मक निर्णय और अकार्यात्मक निर्णय। तो कंफ्यूज मत हो, जो संयोजित निर्णय होते हैं वो कार्यात्मक होते हैं, मतलब डेली बेसिस पर लिए जा सकते हैं, नॉर्मल डिसीजन होते हैं, जैसे कि एक बैंक में काम करने वाला मैनेजर नॉर्मली वो अपना डिसीजन ले लेता रहता है, ठीक है। कोई ऑफिसर है जो डेली बेसिस पर अपना डिसीजन ले रहा है, ठीक है, बट कभी नई परिस्थितियाँ पैदा हो जाती हैं, जैसे कि मान लो किसी के साथ वॉर हो जाए देश की, तब देश को कोई निर्णय लेना पड़ा पड़े अचानक से, तो वो अलग तरीके का निर्णय होगा, अलग तरीके की मीटिंग बैठेंगी, वहाँ पे कोई नियोजन नहीं होगा, वहाँ पर कोई कि पहले से ही हमें पता था कि ऐसा ऐसा होने वाला है तो हम ऐसे ऐसे मीटिंग करेंगे, नहीं, वहाँ से कुछ भी, वहाँ पे अलग तरीके से सारी मीटिंग होगी, अलग तरीके से डिसीजन लिया जाएगा, तो उसे असंयोजित कहते हैं। यहाँ पर हर्बर्ट, Herbert Simon ने निर्णय के दो प्रकार बताए हैं, ठीक है, यहाँ पर एक संयोजित और एक असंयोजित, कार्यात्मक और अकार्यात्मक, ठीक है, यहाँ पे ये दो प्रकारों में उन्होंने अंतर किया है। किसी परिणाम के सही अनुमान के लिए भविष्य में दृष्टिपात करने की क्षमता होनी चाहिए, मतलब भविष्य को देखने की थोड़ी क्षमता होनी चाहिए। सापेक्ष दृष्टि से उचित निर्णय एक ऐसी स्थिति है जिसमें कुछ विकल्प और उनके कुछ परिणाम ज्ञात होते हैं और उनमें से चयन किया जाता है। साइमन के अनुसार निर्णय लेने के संबंध में मनुष्य के वास्तविक आचरण का अध्ययन किया जाना चाहिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर कहा जा रहा है कि एक सही डिसीजन वही होता है जब व्यक्ति कोई डिसीजन ले रहा है तो व्यक्ति थोड़ा सा जो भविष्य है उसको भी थोड़ा ध्यान में रखे। मतलब यहाँ पे कह रहा है साइमन कि एक सही डिसीजन लेने की जो क्षमता है वो यही है कि आप कोई डिसीजन ले रहे हो तो आप थोड़ा सा उस डिसीजन के आगे पीछे देख लो कि इस डिसीजन को लागू करने से, ये डिसीजन लेने से, निर्णय लेने से क्या रिजल्ट सामने आ सकता है। आपको पूरा तो नहीं पता हंड्रेड परसेंट, साइमन ने ये कह दिया आपको हंड्रेड परसेंट नहीं पता, बट फिर भी आपका फ़र्ज है कि आप ट्राई करो, आप कोशिश करो पता लगाने की, समझने की इस बात को, और तभी निर्णय लो और एक अच्छा विकल्प चूज़ करो। ये एक अच्छी क्षमता है निर्णय लेने की। साइमन के अनुसार निर्णय तीन तरीकों से स्वीकृत कराए जा सकते हैं। एक तरीका शक्ति के प्रयोग का है, दूसरा मार्ग भावात्मक सहानुभूति और सम्मोहन का है, तीसरा तरीका सहयोगियों में निर्णय के प्रति समान आदर और औचित्य का भाव जागृत करना है। देखो दोस्तों, अब आपने डिसीजन तो ले लिया, उसे लागू करने के लिए भी तो आपके पास कुछ तरीके होने चाहिए, वो आपको साइमन ने बताया है, ठीक है, प्रबंधकों को बताया है। क्या बताया है साइमन ने? क्या देखो तीन तरीके हैं नॉर्मली पहला ये है कि शक्ति का प्रयोग किया जाए, यानी कि पावर, जैसे कि सरकार के पास पावर है, सरकार धारा 144 लागू कर सकती है, भाई उसके पास पावर है। जो जिला प्रशासन उसके पास पावर है, वो धारा 144 लागू करके एक तरह से लोगों को मना कर सकता है कि कोई भी घर से बाहर ना निकले, ठीक है। उसके पास पावर है, पावर कैसी, पुलिस है उसके पास, शक्ति है, ठीक है। और दूसरा जो तरीका है अपने निर्णय को लागू कराने का, वो क्या है, भावनात्मक सहानुभूति और सम्मोहन। सम्मोहन मतलब होता है आकर्षण करना, ठीक है। वो वाला सम्मोहन नहीं कि फिल्मों वाला कि अपने अंदर मतलब किसी व्यक्ति को पूरा मोहित कर लो, वैसा नहीं। अप, मतलब अपने प्रति लोगों को, लोगों का आदर बढ़ाना, कुछ ऐसा। भावनात्मक सहानुभूति, लोगों को मतलब भावनात्मक रूप से, जैसे कि हिटलर वगैरह क्या करते थे, क्या कहा था हिटलर ने कि हमारी बेइज्जती हुई है जर्मनी वासियों से, हमारी बेइज्जती हुई है, हम अपना बदला लेंगे या जर्मनी को मतलब ऊंचा स्थान दिलाएंगे यूरोप में, ऐसी बातें कहकर भावनात्मक रूप से हिटलर ने पूरी जर्मनी के लोगों का दिल जीता और फिर सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ जो कि एक बेकार परिणाम था। तो यहाँ पर भावनात्मक चीज़ें होती हैं। भावनात्मक मतलब कि लोगों की भावनाओं, भावनाओं को अपनी तरफ आकर्षित करना और भावना, भावना के लोगों की जो मनोवेग वगैरह होता है, मन वगैरह होता है, उसके तहत लोगों को राजी करना कि आप हमारे निर्णयों को स्वीकार करें। तो दूसरा तरीका हो गया ये। तीसरा तरीका हो गया कि आप अपने जो आपके जो सहयोगी वगैरह हैं, जो भी लोग हैं जिनके ऊपर आप डिसीजन लागू कर रहे हो, उनको आप मनाओ, उनको आप बताओ, जागरूक करो कि देखो ये डिसीजन लागू करेंगे तो ये ये चीज़ें सामने आएंगी जो कि हमारे देश के लिए, हमारे लिए काफ़ी अच्छी हैं। यह तभी संभव है जब उन्हें परिस-, जबकि परिस्थिति, उन्हें परिस्थिति और तथ्यों से अवगत कराया जाए। साइमन के अनुसार उच्च अधि-, उच्च अधिकारियों को निर्णय लेते समय अधीनस्थ अधिकारियों से परामर्श करना चाहिए, भले ही वह उनके परामर्श को ना माने। देखो दोस्तों, अब यहाँ पर कुछ बातें कही हैं कि देखो जब आप कोई डिसीज़न ले रहे हो तो ये नहीं कि आप अकेले अकेले, कोई प्रशासक है, एडमिनिस्ट्रेटर है, कोई बड़ा मतलब व्यक्ति है, तो अगर वो डिसीज़न ले लेता है चुपचाप तो इसे दिक्कत हो सकती है। अगर डिसीज़न लिया गया है तो उससे बाद में परामर्श वगैरह किया जाए, ये नहीं कि अचानक से डिसीज़न ले लो और लागू कर दो। जैसे कि मान लो प्राइम मिनिस्टर मोदी अगर कोई डिसीज़न ले लें और अचानक से लागू करा दें तो क्या होगा, उनकी पार्ट, उनकी Political पार्टी में उनके खिलाफ, खिलाफ फिर विरोधी भी पैदा हो सकते हैं कि भाई आपने हमें नहीं बताया डिसीज़न लेने से पहले, है ना। तो ऐसा क्या होता है कि जब डिसीज़न लिया जा रहा है तो जो छोटे अधिकारी हैं उनको भी बताया जाए, या दूसरे जो अधिकारी हैं आपके सहयोगी हैं आप उनको भी बताओ कि देखो ये डिसीज़न ले मैं ले रहा हूँ, इससे ये ये फ़ायदा होगा। कम से कम आपने बताया तो सही उन लोगों को, ये है मेन बात। कि साइमन ने मानव की जो सीमाएं हैं उसको समझा है। साइमन ने कहा है कि मानव की कुछ सीमाएं हैं, विवेकशीलता, मानव की बुद्धि की भी कुछ सीमाएं हैं, और मानव को एक जो चयन प्रक्रिया होती है उसके तहत ही सूझबूझ से अच्छे विकल्प का चुनाव करना चाहिए, जो लक्ष्य हैं उसको ध्यान में रखना चाहिए। तो ये सारी बातें कही हैं साइमन ने, ठीक है। इजी है, इजी वे में मैंने आपको समझाया, काफ़ी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। थोड़ा वर्ड काफ़ी हार्ड है, बट वर्ड पर आप इतना ध्यान मत दो, मेनली समझने पर ध्यान दो। एक दो बार रीडिंग करो, जो नोट्स हैं समझ आ रहे हैं तो ठीक, नहीं तो जो मैंने समझाया है उसी को दोहराओ माइंड में, उसी को एक दो बार और आप अगर चाहो तो वीडियो को देख सकते हो। तो ऐसा करके आप अच्छे से समझ लीजिए। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जितना भी कुछ है ये सब हर्बर्ट का तार्किक निर्णय निर्माण का सिद्धांत ही है। जितना भी कुछ इस वीडियो में मैंने पढ़ाया वो सबका सर सबका सब हर्बर्ट के बारे में ही है। इसके अलावा जो एक फर्स्ट पार्ट था इस वीडियो का, जिसमें मैंने सिर्फ निर्णय निर्माण को काफ़ी डिटेल में आपको समझाया, आप उसका भी यूज़ करेंगे। अगर कोई भी क्वेश्चन हर्बर्ट से आएगा तो आप निर्णय निर्माण को भी पहले समझाएंगे कि डिसीजन मेकिंग क्या होती है, क्या महत्व वगैरह, ये सारी चीज़ जो भी मैंने आपको पढ़ाया है पहले वीडियो में वो भी और ये भी सब कुछ मिक्सअप करके अच्छे से अपना आंसर लिखेंगे। Herbert Simon के बारे में अगर आता है तो ये वाला इस वीडियो में जितना भी कुछ बताया वो सब तो आपको लिखना ही है, जितना आप लिख पाओगे आप उतना लिखने की कोशिश करना। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.